महरास में शुरत पवार को लगा एक और जड़का साथ विधायकों ने अजीत पवार गुट को दिया समर्थन राश्वादी कॉंग्रेस पार्टी में अजीत पवार के नेजरुत में हुई बगावत के बाद से सियासी तापान बढ़ा डिप्टी सीयम अजीत पवार और पार्टी चीफ शुरत पवार पार्टी पर अपना अपना दाउन लगा रहे इसी भी पूर्व सीयम शुरत पवार को बड़ा जड़का लगा खबरों के मताबिक नागालेंड के प्रिदेश अद्रग वान्तुंग ओडियो ने बताया कि राज्चु के नसीपी के सबी साथ विधायकों ने महाराष्ट के जिप्टी सीव अजीत पवार के गुट का समर्थन देने का ऐलान किया इस संबन में पत्र लिकर कहा कि हम उनके साथ हैं इन साथों विधायकों ने मार्च दो हजार तैस में विधास अबाचुनाव जीतने के बाल एंडी पीपी बीजेपी गड़बंधन को समर्थन किया था दरसल दो जुलाई को अजीत पवार के नैथरत में इन सीपी के कई विधायकों ने पार्टी से वगावत कर दी थी चौकाने वाले कदम के तहट अजीत पवार समेत नौ विधायक महाराश्ट के मुख्य मंतरी एकनाशिंदे और बीजेपी के महागडबंधन सरकार में शामिल हो गया शिक्षन विभाग के जम्यदारी दे गए इसके अलावा धर्मिराव बाबा अत्राम को अन और और औशदी प्रिशासन अदिती तटकरे को महिला एवं बालविका संचे बंसोडे को खेल एवं युवा मंतराले विभाग सौपा गया अनिल पाधिल को मदद पुनेरवासन के साथ आपदा विवस्थापन विभाग के जम्यदारी सौपी गई चले कुछ दिनों में रकामपा प्रमुक्य साथ अजिद पवार की दूसरी मलाकात होई है बतातेम उकमुक्य मंतरियों उनके खेमे के कुछ मंतरियों ने वाई भी चौह न्स सेंटर में शरत पवार से मलाकात की अजीत पवार खेमी ने कहा इवे मौजूदा इस्तिती में शरत पवार का आशिरवात और मांगदर्शन चाहते हैं लेकिन शरत में कोई प्रत्रिया नहीं दी थी अब वहीं शरत पवार कोई को और जटका लग गया है शरत पवार के साथ विधायक भतीजे के साथ चलेगे अब क्या करेंगे शरत पवार बड़ा सवाल